Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे how to find the square root of this number 0.813604। तो ये decimal number है, तो यहाँ पर डेसिमल के बाद जो है आने वाले जितने भी डिजिट्स हैं उन सब का पेयर बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पेयर बन जाएगा, इसलिए हम आराम से पेयर बना लेंगे राइट साइड से। तो यहाँ पर देखिए एक पेयर बना जीरो फोर का, three six and eight one. यदि पेयर नहीं बनता तो हम जीरो बढ़ा करके जरूर पेयर बना लेते। मतलब मेरे कहने का यह है कि यदि zero point eight one three, यदि zero point eight one three होता तो हमारा पेयर नहीं बन पाता, है ना। थर्टीन बनाते और एट छूट जाता, इसीलिए हम जीरो बढ़ा करके पेयर बना लेते। ऐसा करने के बाद ही हम इसमें सॉल्व करते। उसके बाद उसके आगे जो है डबल जीरो बढ़ाते रहिए, जितना मन करे उतना। लेकिन खैर यहाँ पर तो ये परफेक्ट स्क्वायर रूट है, मैंने परफेक्ट स्क्वायर है ये, इसलिए यहाँ पर जीरो बढ़ाने की जरूरत नहीं है। या फिर इसको टू प्लेसेस ऑफ डेसिमल या फिर थ्री प्लेसेस ऑफ डेसिमल तक निकालने की जरूरत नहीं है। चलिए अब सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखिए जीरो है, यहाँ पर डेसिमल के लेफ्ट साइड में क्या है, केवल एक नंबर है जीरो। अब जीरो को जीरो से ही ले जाना पड़ेगा, तो जीरो को जीरो से ले जाएंगे तो जीरो बार जाएगा और ये खत्म हो जाएगा फिर यहाँ पर, और पहली बार गया जीरो से। अब डेसिमल के बाद वाला जब पेयर उतारते हैं तो यहाँ पर डेसिमल लगा देते हैं, ठीक है। जब भी डेसिमल के बाद वाला पेयर उतारेंगे तुरंत डेसिमल लगा देंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा 81। अब 81 में ले जाने के लिए आप जानते हैं किससे ले जाना होता है, नाइन से ले जाना पड़ेगा, और नाइन नाइन जो क्या होता है 81 होता है। तो ये हो गया कैंसिल आउट। अब 36 उतारेंगे यहाँ पर और ये ऐड कर लेते हैं, और ये नाइन बार गया है तो यहाँ नाइन, नाइन जो है उतार लेते हैं। अब ये देखिए 18 से ले जाएंगे 36 में, तो अब 1 यहाँ पर रख के ले जाएंगे ना तब भी ये छोटा पड़ जाएगा, क्योंकि 1 से ले जाएंगे तो मिलेगा 181 और 181 जो है 36 से बड़ा हो जाएगा, तो आगे वाला पेयर उतारना पड़ेगा। इसका मतलब कि पहले बार ये 36 उतारने पर नहीं गया, इसका मतलब कि अब जीरो बढ़ाना पड़ेगा यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, तभी जाकर के आप आगे वाले पेयर को उतार सकते हैं। तो अब जीरो फोर यहाँ पर अब उतार लेंगे, क्लियर। अब जीरो फोर उतारने के बाद अब यहाँ पर देखेंगे किससे ले जाना होगा, तो बिल्कुल अब टू से चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि 18 का टेबल पढ़ेंगे आप 36 में तो 18 टू जा क्या होता है, 36 होता है, तो टू टाइम्स में चला जाना चाहिए। तो टू यहाँ भी लिख देंगे और हम टू से मल्टीप्लाई करके ले जाएंगे। टू टू जा फोर हो जाएगा यहाँ पर, और टू जीरो जा जीरो होगा, और टू एट जा सिक्सटीन एंड टू वन जा टू वन थ्री, मीन्स इतना आ जाएगा। अब यहाँ पे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, मतलब कि हमारा जो आंसर है वो यही है, परफेक्ट स्क्वायर है बिल्कुल। मीन्स स्क्वायर रूट ऑफ हम लिख सकते हैं कि zero point eight one three six zero four is zero point nine zero two. Okay, तो हमने इस video में समझ लिया कैसे ये करेंगे, स्क्वायर रूट निकालेंगे कैसे। Thank you so much for watching, bye.